एक, दो। भाई ये तो लोडिंग स्क्रीन पे ही हैंग हो गया। <laughs> भाई साहब ओटीटी की ऐप आप देख सकते हो। और यहाँ पे लिखते हैं हम venom tech. अभी थोड़े दिन पहले my favourite tech of 2023 करके वीडियो बनाई थी मैंने, एंड उसके अंदर मैंने बोला था कि भैया SmartWatches मेरी कोई फेवरेट नहीं है, पूरे साल से पूरे साल सेम SmartWatches आती रही, उसके अंदर वही फीचर वही UI, बस थोड़ा बहुत Design चेंज करते रहे। इस चक्कर में हमने अपने चैनल पे SmartWatches रिव्यू करना ही बंद कर दिया। पिछले लगभग तीन या साढ़े तीन महीने हो चुके हैं, एक भी SmartWatch नहीं आई मेरे चैनल पे। लेकिन fireboltt ने कहा भाई साहब ऐसा हम नहीं होने देंगे, आपने कहा कुछ नया चाहिए, येलो भाई साहब। तो आज हमारे पास fireboltt की तरफ से Dream Android smart watch, yes आपने सही सुना, Android SmartWatch है। यहाँ पे सिम लग जाता है इसके अंदर, Play store इसके अंदर है, गेम्स आप इसके अंदर खेल सकते हो, और भी भाई बहुत सारी चीजें जो हम सारी इस वीडियो में कवर करेंगे। एंड ये SmartWatch नहीं, mini phone, wrist phone, hashtag wear a phone on your हाथ। तो भाई यहाँ पे हमारे को कुछ ऐसे डब्बे मिल जाएंगे। यहाँ पे तीन अलग-अलग स्ट्रैप वेरिएंट के साथ हमारे पास आई है। ये ब्लू वाली मैं खोल चुका हूँ, जो ये रही हमारी SmartWatch। और भाई आप देख रहे हो बिल्कुल एकदम एप्पल वॉच वाला हिसाब किताब है। ओ, ओ, ओ अभी नहीं दिखाना। और ये वॉच आती है हमारी फायर OS के साथ, मतलब कह रहा है आग लगा देंगे, Fire-Boltt फायर OS। एंड यहाँ पे आप डब्बा खोलोगे, थोड़ी बहुत यहाँ पे पुस्तकें पुस्तकें मिल जाएंगी, जैसे एक यूजर मैनुअल मिल जाएगी। और यहाँ पे कह रहे हैं भाई दस वॉट से नीचे नीचे का चार्जर यूज करना, उससे ऊपर नहीं खराब होगी, कोई गारंटी नहीं है हमारी। बुक माई शो का वाउचर, किसी को स्कैन करना तो कर सकता है। एक हमारी बोल्ट प्ले ऐप की मेंबरशिप, और कह रहे हैं वारंटी शरंटी तक कार्ड। ओ भाई इसकी स्ट्रैप देख क्या प्यारी लग रही ब्लैक कलर की। यहाँ पे भाई धागे पे कलर कर रखे अलग अलग, क्या बढ़िया लग रहे। और ये आ जाती है हमारी smart watch, I mean smart watch का डायल। ओहो सेटिस्फाइंग। आ हा हा ओ एक चीज मैंने अभी नोटिस करी, इस पे स्क्रीन गार्ड प्री अप्लाइड है, ये बढ़िया कर रखा है इन्होंने। और यहाँ पे हमारे को पोगो पिन वाली चार्जिंग केबल मिल जाएगी। अरे वाह, काफी अच्छी खासी लंबी है। और यहाँ पे एक और कलर है जो हमारे पास, ये भी देख लेते हैं। यहाँ पे fireboltt वाले कह रहे हैं भाई साहब do not accept if seal is broken. सारा सामान वगैरह सेम ही है। इसके अंदर हमारे को स्ट्रैप थोड़ी डिफरेंट मिल जाएगी, जो सिलिकॉन वाली नॉर्मली स्ट्रैप आती है, जैसे एप्पल वॉच वाली होती है, कुछ उस टाइप की स्ट्रैप है। और ये बाकी सबको सामान सेम ही है। एंड इसके बिल्ड एंड आउटर्स देख लेते हैं। यहाँ पे हमारे को रोटेटिंग क्राउन मिल जाएगा, एक यहाँ पे बटन मिल जाता है हमारे को, एक ये स्पीकर हो गया इसका। इधर हमारे को एक सिम ट्रे मिल जाएगी भाई साहब। और यहाँ पे आप आराम से विदाउट एनी इजेक्टर पिन आप इसको खोल सकते हो। और यहाँ पे हमने सिम डाल रखी है इसके अंदर, अभी दिखाता हूँ क्या क्या हिसाब किताब है। और पीछे हमारे Sensors वगैरह हैं, और ये कितने एक्यूरेट हैं वो भी आगे बात करेंगे। इधर fireboltt की ब्रांडिंग है, पोगो पिन हमारे को मिल जाएगी। और अब जरा इस खतरनाक सी मशीनरी को ऑन कर लें, जो हमारा मिनी फोन है ये। और यहाँ पे हमारी वॉच ऑन हो चुकी है, रात के बज रहे बारह, देख रहे हो तुम्हारा भाई मेहनत कितनी कर रहा। और एक चीज मैंने नोटिस करी इस वॉच के अंदर, यहाँ पे ऑन होते ही मतलब कोई भी लैग या जिटर नहीं है, डायरेक्टली ऑन होते ही हमारी वॉच एकदम स्मूथ चल रही है भाई साहब। एंड इस वॉच की तकनीकी बातचीत भाई साहब android डाल के दिया है तो कुछ तो मामला होगा ना इसके अंदर जो इसको चला रहा है। यहाँ पे हमारे को क्वाड कोर सीपीयू मिलता है इसके अंदर, टू जीबी रैम मिल जाती है इसके अंदर, सिक्सटीन जीबी इंटरनल स्टोरेज है, और डुअल बैंड WiFi हमारे को इसके अंदर मिल जाता है, यानी कि टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज वाला WiFi आप इससे कनेक्ट कर सकते हो। ब्लूटूथ वर्जन फोर पॉइंट टू के साथ ये वॉच आती है, यानी कि ब्लूटूथ वाली कोई भी डिवाइस कनेक्ट करनी हो, जैसे टी डब्ल्यू हेडफोन, माउस, कीबोर्ड। हाँ हाँ माउस कीबोर्ड अभी दिखाऊँगा आपको चला के इसके अंदर। एंड इस वॉच के अंदर हमारे को जीपीएस भी मिल जाता है। यस, आप गूगल मैप्स वगैरह इसके अंदर डाल सकते हो नेविगेशन वगैरह के लिए, और वो कितना एक्यूरेट काम करता है वो मैं आपको डिटेल में भी आगे बताता हूँ। सिक्सटीन जीबी इंटरनल स्टोरेज हमारे को इसके अंदर मिल जाती है, जिसमें से इलेवन जीबी यूजेबल रहते हैं, बाकी फाइव जीबी के आसपास में ओएस, UI और बाकी सारी चीजें होती हैं, जैसे android फोन के अंदर होता है वैसा ही सीन है। और ये वॉच हमारी I P sixty seven rated है। I P sixty seven मतलब डस्ट रेसिस्टेंट भी है और पानी के अंदर एक मीटर तक तीस मिनट तक आप भिगा सकते हो, उसमें ये खराब नहीं होगी। और ये वॉच हमारी 4G सिम को भी सपोर्ट करती है। यहाँ पे 4G सिम लगाने के बाद यहाँ पे बढ़िया नेटवर्क आपको मिल जाएंगे और आप इंटरनेट उस सिम से यूज कर सकते हो। और हाँ, चलती वॉच के अंदर अगर आप सिम लगाओगे ना तो सिम चलता नहीं है, वॉच को रीस्टार्ट करना पड़ता है तभी सिम चलता है। और यहाँ पे हेल्थ वगैरह के लिए एच ई एस सी स्पोर्ट्स करके प्री इंस्टॉल्ड ऐप मिल जाती है, इसके अंदर हमारे को स्पोर्ट्स मोड वगैरह मिल जाएंगे थोड़े बहुत। उसके अलावा एच आर मॉनिटरिंग यहाँ पे हमारे को मिल जाती है। एंड जब हम इसको हाथ पे पहनते हैं ना तभी ये रीडिंग शो करती है। यहाँ पे जैसे नॉन लिविंग थिंग पे रख दी या फिर हवा में रख दी तो कोई भी रीडिंग नहीं आएगी। मतलब ये भी नहीं बोलता कि पहन लो, लेकिन कोई रीडिंग भी नहीं देता।
और यहाँ पे थोड़ा एक्यूरेसी टेस्ट कर लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास गैलेक्सी वॉच है और गैलेक्सी वॉच के Sensors बहुत एक्यूरेट है। और ये रही हमारी fireboltt की ड्रीम वॉच और यहाँ पे चल रही है टेस्टिंग। तो भाई यहाँ पे गैलेक्सी वॉच में हमारी हंड्रेड के आसपास रीडिंग आ रही है, यहाँ पे भी नाइनटी फाइव हंड्रेड के आसपास ही आ रही है, दस का डिफरेंस है। एक बार दोबारा मेजर करके देखते हैं। और दोबारा मेजर हमने किया, इसके अंदर 128 दिखा रहा है, इसके अंदर 118, 120 के आसपास आ रही है। तो कह सकते हैं fireboltt Dream के Sensors एक्यूरेट है।
उसके अलावा पीडोमीटर यहाँ पे हमारे को मिल जाता है, वॉक करके एप्लीकेशन है, इसके अंदर हमारे फुटस्टेप्स वगैरह आ जाते हैं।
और अब इसका पीडोमीटर जरा चेक कर लें वॉक करके कि कितना एक्यूरेट ये है। थ्री टू वन एंड भागो। और भाई यहाँ पे आप देख लो जीरो स्टेप्स दिखा रहा है। और अब हम चलेंगे, एक दो तीन आठ नौ दस, एक दो, ओ चप्पल नहीं दिखानी हो, ऊपर कर ऊपर कर। ओके, यहाँ पे 21 स्टेप्स दिखा रहा है, यानी कि काफी एक्यूरेट है। 25 हो गया अपने आप। थोड़ा बहुत सेंसर ने शायद लेट डिटेक्ट किया है, लेकिन हाँ ठीक ठाक एक्यूरेट ये है।
और ये जो छोटा सा स्मार्टफोन है हमारा, इसके अंदर जो Display है वो बहुत मैटर करता है, क्योंकि भाई साहब वही तो चलानी है। तो Display यहाँ पे मिलती है हमारे को 2.02 इंचेस की ips Display. तो यहाँ पे हमारे को जो व्यूइंग एंगल्स वगैरह मिलते हैं वो बढ़िया मिल जाते हैं। एंड जो कलर्स भी हैं Display के वो भी हमारे को काफी ठीक ठाक से मिल जाते हैं। एंड जिस Display का रेजोल्यूशन है वो 320 बाई 386 है, तो इतनी कोई ऐसा पिक्सेलेटेड नहीं दिखती हमारे को Display. जैसे यहाँ पे टेक्स्ट वगैरह आप देख सकते हो, आइकन्स वगैरह आप अपने सामने देख सकते हो, वो भी सही दिखाई दे जाते हैं। एंड ब्रांड ने मेंशन करा है इसके अंदर हमारे को 600 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है। एंड मैं कहूंगा मेरे को एक्चुअल 600 निट्स नहीं लगी। जैसे इंडोर में यूज करते हैं तो मेरे को ब्राइटनेस एज सच कम नहीं लगी, लेकिन आउटडोर में एक्सट्रीम सनलाइट में ब्राइटनेस इसकी कम फील होती है। और ब्रांड ने अपनी वेबसाइट पे मेंशन करी है 60 हर्ट्ज की Display, लेकिन ये एग्जैक्ट 60 हर्ट्ज मेरे को नहीं लगी, 40 45 हर्ट्ज वाला एक्सपीरियंस मैं कह सकता हूँ। मतलब compare to other smart watches भाई काफी स्मूथ है। यहाँ पे एनिमेशन आप देख सकते हो, जैसे हम मेन्यू स्क्रॉल कर रहे हैं, कोई भी ऐप चला रहे हैं या कोई भी वेबसाइट स्क्रॉल कर रहे हैं, एकदम स्मार्टफोन वाली वाइब ये वॉच दे रही है। और ये हमारी फुल टच वाली SmartWatch है, आप ये कहीं से भी यूज करोगे बिल्कुल स्मार्टफोन की तरह चलती है। लेकिन यहाँ पे मैंने एक चीज नोटिस करी, यहाँ पे जैसे कॉर्नर्स है ना वो इसके थोड़े से ना डेड है, मतलब बहुत ज्यादा कोने में देख के आपको टच करना पड़ता है तब जाके चलता है, वरना आपका ना आसपास का एरिया चलता है। जैसे एबीसी में टैप कर रहा हूं, देखो कितनी मुश्किल से चल रहा है। तो कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम आती है सिर्फ कॉर्नर्स में, सेंटर से एकदम बढ़िया मक्खन चलती है और काफी प्रिसाइज है। मतलब जहां पे आप टैप करोगे ना, जैसे डी F G H J K L, यहाँ पे बढ़िया एकदम बढ़िया टाइपिंग होती है, कुछ भी मिस नहीं होता। थोड़े पास पास है वर्ड्स तो थोड़ा बहुत तो ऊपर नीचे हो जाएगा, लेकिन टाइपिंग में मतलब बढ़िया है मामला। और ये Smartwatch हमारी डुअल टच को सपोर्ट नहीं करती, जैसे मैंने इसके अंदर ना एयर हॉकी गेम डाला था, यहाँ पे जैसे मैंने रेड वाला टैप किया हुआ है और मैं ग्रीन वाले को टैप करता हूँ ना, तो बस रेड वाला ही मूव होता है। या तो सिंगल ग्रीन वाले को टैप कर लो या सिर्फ रेड वाले को टैप कर लो, एक साथ दो फिंगर्स इसके अंदर नहीं चलेंगी। और मुझे और मेरी ऑडियंस को सबसे ज्यादा प्यार किस चीज से है भाई साहब? Gaming से। और हमारे हाथ में जब Android Smartwatch आ गई तो गेम खेलना तो बनता है भाई साहब। हमने डाले इसके अंदर दबा के गेम, जैसे भाई साहब लूडो किंग आपको खेलना हो छोटी स्क्रीन पे, मतलब भाई साहब लूडो चल रही है, Subway Surfer, Temple Run, Candy Crush आप खेल लो, फ्रूट निंजा में फ्रूट काटने हो कोई दिक्कत नहीं, एंग्री बर्ड्स के अंदर तोते उड़ाने तब भी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक मिनट, बीजीएमआई खेल के देखिए क्या? बीजीएमआई तो मैंने सोचा ही नहीं। और भाई यहाँ पे तुम्हारे भाई ने बीजीएमआई डाल लिया है और यहाँ पे हमने चलाया इस गेम को। ओए भाई चल गई है तो, पहले मुझे लग रहा था पोर्ट्रेट में चलेगी, ये लैंडस्केप में चलेगी, मतलब ऐसे एकदम फुल बड़ी स्क्रीन में। देखो भैया पता तो हमें भी है, प्रैक्टिकलिटी तो कुछ नहीं है, इतनी सी स्क्रीन में इतना सारा कुछ हम चलाएंगे कैसे? यहाँ तो कुछ पढ़ा भी नहीं जा रहा भाई, ये फॉन्ट इतने छोटे <laughs> कुछ नहीं दिख रहा इसके अंदर। एक काम करते हैं, ट्रेनिंग ग्राउंड चला लेते हैं। अरे टैप हो गया भाई, ये तो लोडिंग स्क्रीन पे ही हैंग हो गया। <laughs> ओ लग गया, क्रैश हो गया भाई, चला ही नहीं। और भाई ये वॉच ना गर्म हो गई। <laughs> समझदार भी वैसे हम ही ज़्यादा हैं, इतनी बड़ी गेम जो अच्छे खासे फ़ोन पे नहीं चल पाती, हम इतनी सी Smartwatch पे चलाने की सोच रहे हैं। <laughs> दो जीबी रैम वाली, वो भी गलत बात है। और जैसे हम इसके अंदर गेम खेल के देख रहे थे, कोई हैंग वगैरह नहीं हुआ गेम। जैसे सबवे सर्फर हमने खेला, एकदम बढ़िया स्मूथ चल रहा था, टेम्पल रन खेला बढ़िया चल रहा था, कैंडी क्रश में भी कोई दिक्कत नहीं आई। फ्रूट निंजा में मैंने थोड़ा सा नोटिस करा कि यहाँ पे थोड़ा बहुत यहाँ पे लैग हमारे को महसूस हो रहा था, जैसे ज्यादा से फ्रूट आ रहे थे ना फ्रेम के अंदर, तो एकदम से थोड़ा थोड़ा लैग सा हो रहा था। बाकी ओवरऑल एज सच गेम खेलने में मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, मतलब जैसी ये Smartwatch है उसके हिसाब से मतलब बढ़िया ही परफॉर्मेंस निकाल के देगी ये। और जब इतनी गेम्स हम इसके अंदर खेल के देख रहे थे तो Battery बैकअप मैंने नोटिस करा, वैसे हमारे को इसके अंदर एट हंड्रेड एम एच की Battery मिलती है एंड इतनी सारी हमने गेम्स खेली, साथ साथ हम ऐप्स वगैरह और गेम्स वगैरह डाउनलोड भी कर रहे थे और वॉच को इंटेंसिवली यूज कर रहे थे। एंड इंटेंसिव यूसेज करते हुए हमारे को ढाई घंटे का बैकअप हमारे को इसके अंदर मिला, जिसमें WiFi भी कनेक्टेड था, 4G सिम भी इसके अंदर लगा हुआ था, नेटवर्क भी आ रहे थे, उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन अगर आप इसको फ्लाइट मोड पे रखोगे, नेट कनेक्ट नहीं रखोगे, सिर्फ जब आपको जरूरत होगी तभी आप इसके अंदर इंटरनेट चलाओगे या WiFi यूज करोगे या ऐप्स वगैरह यूज करोगे, तो आराम से लगभग एक दिन का Battery बैकअप ये दे देगी। मतलब वो इतना सुबह दस बजे यूज कर रहा हो, रात के दस बजे तक बारह पंद्रह घंटे बेसिक यूसेज, उससे ऊपर उम्मीद मत करना, क्योंकि भाई सीपीयू, जीपीयू, रैम, स्टोरेज सब कुछ इसके अंदर लगा रखा है, तो भाई साहब Battery बैकअप ज्यादा ये पिएगी, आई मीन Battery बैकअप ज्यादा लगेगा, खाएगी, कुछ भी बोल लो आप। <laughs> और इस वॉच को फुल चार्ज होने में दो घंटे लगते हैं, इसका जो पोगो पिन वाली केबल आती है इसके साथ। बाकी चार्जर का तो मैंने आपको बताया ही है, दस वॉट से कम का चार्जर यूज करना, ब्रांड ने मेंशन किया है, कहीं खराब होगी तो अगले दिन ब्रांड कहता है भाई हमने पहले बताया था, तुमने फूक दी, हमारी गलती नहीं है। <laughs> अब जरा वॉच की स्पीकर और Mic की क्वालिटी को हम टेस्ट कर लेते हैं। और भैया गाने चलाने के लिए खोल लेते हैं सबसे पहले youtube को। ओ भाई साहब क्या बढ़िया youtube चल रहा देख रहे हो, गाना बताओ भाई साहब बढ़िया सा। अरे ऐड आ गया भाई, हमारे पास youtube प्रीमियम नहीं है।
यहाँ पे जो स्पीकर की क्वालिटी है वो एज सच कोई बहुत ज्यादा लाउड भी नहीं है। एक वॉच के हिसाब से जितनी मुझे उम्मीद थी ना वैसा इसका स्पीकर बज रहा है। ज्यादा ऐसा बूम बाम मामला उम्मीद नहीं कर सकते हम, जैसे मतलब स्पीकर बज रहा है फोन का, वो एक अलग चीज है। छोटी चीज में क्या क्या फिट करेंगे। यस, ब्लूटूथ इसके अंदर मिलता है, आप टीडब्ल्यूएस कनेक्ट करो, कान में लगाओ, आराम से जिम जाओ, फोन उठाने की जरूरत ही नहीं है, वॉच से सब कुछ हो जा रहा है भाई साहब। यही मिनी फोन है, wear the phone on your wrist, क्या कहते हो, रिस्ट फोन। <laughs> और जैसे कि 4G Android smart watch है, यहाँ पे हमने सिम डाल रखा है इसके अंदर, तो इससे ही हम कॉलिंग भी कर सकते हैं। डायल पैड हमारे को इसके अंदर मिलता है, नंबर डायल कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट इसके अंदर सेव कर सकते हैं। मिनी फोन यार, बता तो चुका हूँ। अब जरा फोन मिलाता हूँ और Mic की क्वालिटी आपको सुनवाता हूँ।
एंड यहाँ पे कुछ ऐसी Mic की क्वालिटी आपको मिल जाएगी जब आप सामने वाले को आप कॉल करोगे इस वॉच से, हेलो चेक 1 2 3, ये पास से आवाज आ रही है, हेलो चेक 1 2 3 दूर से आ रही है, और ये और ज्यादा पास से आ रही है। भाई साहब बताओ कमेंट सेक्शन में मिनी फोन रिस्ट फोन से कैसी लगी क्वालिटी। और कोई भी फोन का लेना देना नहीं है, यहाँ पे वॉच के अंदर ही सिम है, वॉच से कॉल मिल रही है, वॉच से आवाज जा रही है सामने वालों को, कैसी जा रही कमेंट करके बताओ।
और ये जो कॉलिंग वाला फीचर है ना, ये सिर्फ सिम के साथ ही काम करता है। ये दूसरी स्मार्ट वॉचेस की तरह फोन से कनेक्ट नहीं होती, ये सिर्फ सिम से ही चलेगी। कोई एक ऐसी ऐप होती कि फोन की कॉल्स हमारे को वॉच पे मिल जाती, मैसेजेस मिल जाते हैं, नोटिफिकेशन जैसा नॉर्मल वॉचेस के अंदर होता है, वो होता तो और सोने पे सुहागा हो जाता। लेकिन ये स्टैंड अलोन SmartWatch या stand alone smartphone wrist phone जो मैं शुरू से कह रहा हूं, वो आप इसको कह सकते हो। और अब इस वॉच का सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट इसका ऑपरेटिंग सिस्टम एंड UI देखते हैं भाई साहब android में क्या गुल खिला है इस वॉच ने। तो यहाँ पे कुछ ऐसी होम स्क्रीन हमारे को मिल जाएगी एंड इसका जो रोटेटिंग क्राउन है ना, इससे हम इसके वॉच फेसेस चेंज कर सकते हैं एंड इतनी बढ़िया एनिमेशन मिलती है ना इसके किसी भी वॉच फेस में ज्यादा टाइम अपने आप एडजस्ट हो जाता है भाई। और यहाँ पे स्वाइप डाउन करेंगे तो बिल्कुल android वॉच की तरह सारे फीचर्स यहाँ पे मिल जाते हैं। यहाँ पे लोकेशन हो गया, रिंगिंग वगैरह हो गया, यहाँ पे WiFi, ब्लूटूथ, यहाँ पे नेट वगैरह ऑन ऑफ कर सकते हो, ब्राइटनेस कम ज्यादा कर सकते हो वॉच की। और उसके बाद यहाँ पे लेफ्ट स्वाइप करेंगे, यहाँ पे हमारे को मेन्यू मिल जाता है और इसको स्क्रॉल को डबल टैप करेंगे ना तो हमारे मेन्यू का व्यू चेंज हो जाता है। जैसे अब लिस्ट में हो गया, दोबारा डबल टैप किया तो हमारे को इस तरीके से लिस्टिंग व्यू मिल जाता है और उसके बाद डबल टैप करेंगे तो यहाँ पे एप्पल वाला व्यू मिल जाता है। और भाई क्या स्मूथ हिसाब किताब आप देख सकते हो, क्या बढ़िया एनिमेशन है इसके अंदर। मेरे को वैसे सबसे बढ़िया ये वाला ही लगता है, बिल्कुल एकदम जैसे android वाले यूजर है ना, यहाँ पे सब कुछ टेक्स्ट वेक्स्ट आइकन वाइकन बढ़िया दिखाई देता है। और यहाँ पे इसका मेन्यू है ना, वो हम इसके क्राउन से भी स्क्रॉल कर सकते हैं और इसके क्राउन को अगर हम लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे तो यहाँ पे हमारे को वॉल्यूम कंट्रोल भी मिल जाता है, जो हम क्राउन से भी सेट कर सकते हैं और टच से भी सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे सेटिंग्स आइकन भी मिल जाएगा, जहाँ पे हमारी सारी साउंड की सेटिंग्स खुल जाएंगी, जैसे android फोन के अंदर होता है, जस्ट वैसे ही हिसाब किताब है। और यहाँ पे वॉच की सेटिंग्स मैं आपको दिखाता हूँ, नेटवर्क सेटिंग्स मिल जाएगी, Bluetooth, display, sound, audio profile, storage, app notification, जैसा सारा कुछ हमारे को android फोन के अंदर मिलता है ना, सारा कुछ वही सिस्टम हमारे को इस वॉच के अंदर मिलेगा। और यहाँ पे अगर सिस्टम के अंदर आप जाओगे तो अबाउट वॉच के अंदर आप देख सकते हो Android version 8.1, two GB RAM, four core का प्रोसेसर, सारी इंफॉर्मेशन हमारे को मिल जाएगी। और android फोन की तरह इस वॉच के अंदर हम स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये वाला बटन और ये वाला बटन साथ में प्रेस करेंगे ना तो यहाँ पे देख सकते हो आप स्क्रीनशॉट भी हम इसके अंदर ले सकते हैं। और स्क्रीनशॉट और फोटोज वगैरह आपको देखनी हो तो एल्बम वाली ऐप के अंदर आप जाके देख सकते हो। कुछ यहाँ पे हमारे को लोडेड फोटोज वगैरह मिल जाएंगी और ये दो स्क्रीनशॉट मैंने लिए थे वो इसके अंदर यहाँ पे शो कर रहा है। एंड यस, वीडियो भी आप इसके अंदर प्ले कर सकते हो। एक लोडेड वीडियो आई है इसके अंदर और यहाँ पे बढ़िया गाना वाना चल रहा है। और यहाँ पे भी इसका मेन्यू देख लेते हैं। यहाँ पे हमारे को phone, settings, browser, calculator, calendar मिल जाएगा, कॉन्टैक्ट्स वगैरह मिल जाएंगे, एल्बम मैं दिखा चुका हूँ, मैसेजिंग हो गया जहाँ पे सारे मैसेजेस आते हैं, म्यूजिक प्लेयर मिल जाएगा, म्यूजिक स्टोर करोगे यहाँ से प्ले कर सकते हो, स्टॉप वॉच हो गया, सुपर पावर मोड हो गया जिसके अंदर हमारा बहुत तगड़ा Battery बैकअप मिलता है। जैसे android के अंदर Battery सेवर मोड होता है ना, इसके अंदर अल्ट्रा सेविंग मोड करके है। वन क्लिक क्लीन अप मिल जाएगा, क्लॉक है, video player, flash light, flash light के अंदर वही हमारी स्क्रीन वाइट हो जाती है। और यहाँ पे साउंड रिकॉर्डर भी मिल जाता है, आप साउंड रिकॉर्ड भी इसके अंदर कर सकते हो, कुछ स्पाई वाई करना हो, किसी की बात रिकॉर्ड करनी हो, जो कि अच्छी बात नहीं होती, लेकिन फिर भी आप इसमें कर पाओगे। ये स्पोर्ट्स वाली ऐप हमारे को मिल गई। एंड ऐप्स मार्केट करके इसके अंदर एक एप्लीकेशन मिलती है जिसके अंदर ज्यादा नहीं हमारे को छह सात एप्लीकेशन मिलती है। और ये वो वाली एप्लीकेशन है जो Play store पे कोई कोई नहीं है, जैसे मैसेंजर Play store पे नहीं मिलता हमारे को, अमेजॉन इसके Play store पे नहीं मिलता, टिंडर नहीं मिलता वहां पे, व्हाट्सएप तो ऑलरेडी मिल जाता है जो मैं इंस्टॉल कर चुका हूं। वो सारी एप्लीकेशन आप इसके ऐप्स मार्केट से कर सकते हो। और यहाँ पे Play store हमारे को मिलता है। ये सारी पॉपुलर एप्लीकेशन जो भी है सब हमारे को इसके अंदर मिल जाएगी, जो आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हो। गेम वगैरह आपको करने हो, ऐप्स वगैरह करनी हो। और फाइल मैनेजर हमारे को यहाँ पे मिल जाएगा। और ऐप्स आप देख सकते हो भाई, मैंने दुनिया भर की एप्लीकेशन मैंने इसके अंदर डाल रखी है, जितनी यूजफुल एप्लीकेशन मैं इसके अंदर डाल सकता था। गाने सुनने हैं भाई साहब स्पॉटिफाई चला लो, गेम खेलने हैं गेम में सारे दिखाई चुका हूँ, प्राइम वीडियो तक आप इसके अंदर देख सकते हो। भाई साहब ओटीटी की ऐप आप देख सकते हो क्या बढ़िया चल रही है इसके अंदर, एकदम फुली ऑप्टिमाइज्ड। उसके अलावा on the go cab book करनी है उबर चला लो, खाना ऑर्डर करना है जोमेटो चला लो, पेमेंट करनी है पेटीएम चला लो। भाई कैमरा नहीं है इसके अंदर, क्यूआर कोड स्कैन नहीं कर सकते, लेकिन कॉन्टैक्ट्स और यूपीआई आईडी पे तो आप पैसे भेज ही सकते हो और पैसे रिसीव भी तो कर सकते हो, तो पेटीएम भी यहाँ पे यूज कर पाओगे। एंड मेल चेक करनी है जीमेल चला लो, गूगल चला लो, फ्लिपकार्ट चला लो। यहाँ पे बम्बल डाल रखा है भाई साहब, मैच मूच मिलाने हो, चैट जीपीटी डाल रखा है, मैप्स मैंने इसके अंदर डाल रखा है। एंड एक चीज मैंने इसके मैप्स के अंदर नोटिस करी थी, यहाँ पे मैप चलता तो बढ़िया है, जीपीएस भी हमारे को इस वॉच के अंदर मिलता है, लेकिन जीपीएस का कनेक्शन ना बार बार इस वॉच के अंदर ना लूज हो जाता है। जैसे मैं कार चला के जा रहा था तो एक लेवल तक तो ट्रैक करा, उसके बाद लूज हो गया, फिर उसके बाद मैं दूर तक चले जा रहा हूँ, फिर अचानक से इसका जीपीएस वापस आया तो एकदम से सारा रास्ता कवर हो गया। तो वॉच यहाँ पे जीपीएस के मामले में एक्यूरेट नहीं है। और भाई जैसे कि android SmartWatch है, यहाँ पे ब्लूटूथ में आप देख सकते हो हमने टीडब्ल्यूएस भी कनेक्ट कर रखे हैं, कीबोर्ड भी कनेक्ट कर रखा है और यहाँ पे हमने माउस भी कनेक्ट कर रखा है एक साथ। भाई साहब अंधाधुन कनेक्टिविटी। और यहाँ पे हमारा कर्सर बन के आ रहा है क्योंकि ये वाला माउस कनेक्टेड है। और यहाँ पे लिखते हैं हम venom's tech और भाई कीबोर्ड चल रहा प्रॉपर। और ये हुआ सर्च। आ जाओ भैया venom's tech का चैनल देख लो भैया। <laughs> यहाँ पे प्रॉपर भाई स्क्रॉलिंग व्रॉलिंग कर्सर वगैरह बिल्कुल एकदम बढ़िया चल रहा है। और यहाँ पे कुछ भी टाइप हमारे को करना हो, कुछ भी तो कुछ भी टाइप हो गया भैया। तो भाई ये था इसका पूरा रिव्यू fireboltt Sapna I mean Dream smart watch का। एंड ये वॉच आपको आज की रेट में 6000 रुपीस की मिल जाएगी, to be specific five triple nine and six thousand rupees में एक wrist phone, mini smartphone, Android smartphone, छोटा फोन, कुछ भी आप इसको कह सकते हो। 4G सिम आप इसके अंदर डाल सकते हो, ऐप्स डाउनलोड कर सकते हो, गेम आप खेल सकते हो, सारी चीजें मैंने आपको इस वीडियो में बताई थी। एक ड्रॉबैक मेरे को इसके अंदर लगा कि फोन कनेक्शन के लिए, मतलब बड़ा स्मार्टफोन आपके पास है, उसके कनेक्शन के लिए कोई ऐप नहीं है जिससे हम मैसेजेस, कॉल्स या कोई भी कनेक्शन इन दोनों के बीच में कर पाए। बाकी आपके क्या थॉट्स है इस SmartWatch के बारे में मेरे को आप कमेंट सेक्शन में बताना। और अगर आपको ये वॉच चेकआउट करनी है तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड अगर ऐसी वीडियोस पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब मारो। एंड मेरे लिए कोई सजेशन या फीडबैक है तो वो कमेंट करके जरूर बताना। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए बाय।